सब्सक्राइब करिए TECHKY Yasser YouTube channel को, साथ में लगा बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको मिले मेरे वीडियोस के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
Hello guys, welcome to TECHKY Yasser YouTube channel. और गाइस हुआवे पूरे मूड में अपने बहुत सारे स्मार्टफोन लॉन्च करने में। गाइस मार्च के महीने में आपको बताया था मैंने ऑनर का 7C यहाँ पर चाइना में लॉन्च हुआ था, जो कि बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन है, बहुत ही अच्छे स्पेसिफिकेशन और बहुत ही अच्छी प्राइसिंग पे लॉन्च हुआ था। तो यहाँ पर ऑनर ने अपना एक और एक बजट सेगमेंट का फोन लॉन्च कर दिया जिसका नाम है Honor 7A। तो मैंने सोचा कि क्यों ना दोनों फोन को कंपेयर करके आपको बता दूं कि दोनों फोन में आपको क्या सिमिलरिटीज मिल रही है, क्या डिफरेंस मिल रहा है और दोनों फोन में से आपके लिए कौन सा बेटर रहेगा और दोनों फोन में से इंडिया में कौन सा फोन आना चाहिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस सबसे पहले तो आपको बता दूं दोनों ही फोन पूरा का पूरा सिमिलर है, या आप बोल सकते हो 80% दोनों का फोन सिमिलर है और प्राइसिंग भी सिमिलर टाइप के आपको देखने को मिल जाएगी। फिर भी गाइस बताना मेरा काम है। यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर दोनों फोन के बिल और डिजाइन की। तो दोनों फोन में आपको मेटल का यूनिबॉडी डिजाइन देखने को मिल जाएगा। टॉप और बॉटम में दोनों फोन में प्लास्टिक का पोर्शन दिया हुआ है। बैक में फिंगरप्रिंट स्कैनर है। टॉप में आपको हॉरिजॉन्टल लाइन में दोनों फोन में कैमरा प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। तो लुक्स एंड डिजाइन के मामले में दोनों ही फोन आपको सिमिलर टाइप का देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले की बात कर ले तो गाइस यहाँ पर आपको ट्रेंड के हिसाब से 18:9 का डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। बट गाइस यहाँ पर जो स्क्रीन साइज है वो आपको थोड़ा डिफरेंट देखने को मिलता है। यहाँ पर Honor 7C की बात करें तो गाइस यहाँ पर आपको 5.99 इंच का डिस्प्ले मिलता है जो कि HD+ resolution के साथ में आता है। वहीं बात करते हैं Honor 7A की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 5.7 इंच का डिस्प्ले। अगेन ये भी HD+ resolution के साथ में देखने को मिल जाएगा। जिसका मतलब ये होता है कि Honor का 7C आपको स्लाइटली बड़ा डिस्प्ले रहेगा as compare to Honor 7A से। बात कर लेते हैं गाइस यहाँ पर दोनों फोन के रैम और स्टोरेज की। तो गाइस यहाँ पर Honor 7C आपको दो वेरिएंट में देखने को मिल जाता है, 3GB 32GB, 4GB 64GB। वहीं बात कर लेते हैं Honor 7A की, तो ये आपको दो वेरिएंट में देखने को मिलता है, एक 2GB 16GB, 3GB 32GB। और दोनों में अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर आपको डेडिकेटेड microSD card का स्लॉट देखने को मिल जाता है। प्रोसेसर की बात कर लेते हैं जो कि अगेन दोनों फोन में थोड़ा डिफरेंट है। यहाँ पर Honor 7C में आपको देखने को मिल जाता है स्नैपड्रैगन का 450 का प्रोसेसर, जो कि एक ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, बहुत ही पावरफुल है और बहुत ही ज़्यादा पावर एफिशिएंट है। और यहाँ पर आपको GPU Adreno का 506 का देखने को मिल जाता है। वहीं बात कर लेते हैं Honor 7A की, तो गाइस यहाँ पर भी आपको स्नैपड्रैगन का 430 देखने को मिलता है, जो कि थोड़ा पुराना हो चुका है बट स्टिल अभी भी स्ट्रॉन्ग है अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से। वहीं बात कर लेते हैं गाइस यहाँ पर इसके GPU की, तो यहाँ पर आपको Adreno का 505 का GPU देखने को मिल जाएगा। तो दोनों फोन में से परफॉर्मेंस किसकी बढ़िया रहने वाली है, तो आपको स्लाइटली Honor 7C में बढ़िया देखने को मिलेगी। और इन टर्म्स ऑफ फ्यूचर आप बोल सकते हो यहाँ पर अगर आपको लंबे टाइम के लिए यूज करना है तो डेफिनेटली यहाँ पर Honor 7C में आपको बढ़िया प्रोसेसर मिलता है as compare to Honor 7A से। बात कर लेते हैं गाइस यहाँ पर दोनों फोन के कैमरास की, तो कैमरा भी आपको दोनों फोन में सिमिलर देखने को मिल जाता है। गाइस दोनों फोन में आपको बैक में डुअल कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है। 13 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसिंग का अलग से सेंसर दिया हुआ है, जो कि हर ऑनर के फोन में देखने को मिलता है 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग।
बोके मोड या पोर्ट्रेट मोड आप इसे बना सकते हो। फ्रंट फेसिंग कैमरा आपको दोनों ही फोन में 8 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है और दोनों में आपको LED flash देखने को मिल जाएगी। तो कैमरा परफॉर्मेंस एक्जैक्टली तो मैं आपको अभी नहीं बता सकता हूँ कि कैसा रहने वाला है, बट दोनों में आपको बहुत ही सिमिलर टाइप का देखने को मिल जाएगा। रैम और यहाँ पर बात कर लेते हैं एंड्रॉइड वर्जन और यूआई की। तो गाइस दोनों में आउट ऑफ the box आपको ओरियो 8.0 देखने को मिल जाएगा और इमोशन यूआई 8.0 दोनों में सेम देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो आपको यूआई है पूरा का पूरा सेम देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं गाइस यहाँ पर दोनों फोन के सेंसर्स की। दोनों ही फोन में आपको सभी तरीके के सेंसर देखने को मिल जाएंगे। Accelerometer sensor, proximity sensor, ambient light sensor, gyroscope, compass, fingerprint sensor आपको बैक साइड में देखने को मिल जाएगा। और बढ़िया बात यह है कि दोनों ही फोन में आपको फेस अनलॉक का फीचर देखने को मिल जाएगा। बात कर लेते हैं यहाँ पर दोनों फोन के बैटरी लाइफ की। तो दोनों फोन में आपको 3000 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी। फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं है। बैटरी लाइफ आपको आप बोल सकते हो नॉर्मल टू मॉडरेट पे एक दिन का बैटरी बैकअप मिलने की पूरी पूरी उम्मीदें हैं। तो गाइस ये तो था दोनों फोन का कंपैरिजन या स्पेसिफिकेशन की वाइज आप बोल सकते हो। और गाइस दोनों फोन प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। तो गाइस जो ऑनर का 7C है, यहाँ पर इसका जो 3GB 32GB वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग रखी गई है। अगर चाइना में 899 युआन रखी गई है, इंडिया में अगर आप कन्वर्ट करते हो तो 9000 9200 के आसपास देखने को मिलती है। और जो 4GB 64GB वाला वेरिएंट है उसकी प्राइसिंग है लगभग 13,000। तो 4GB 64GB को छोड़ दो, 3GB 32GB वाला आपको 9000 में वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है। वहीं बात कर लेते हैं Honor 7A की प्राइसिंग की। तो गाइस यहाँ पर 2GB 16GB वाला आपको देखने को मिल जाता है थोड़ा 8000 की प्राइस पॉइंट पे। और यहाँ पर आपको सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जो कि Honor 7A में है। और जो 3GB 32GB वाला वेरिएंट है उसमें आपको वही डुअल कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है और प्राइसिंग रखी गई है 10,000 रुपये। तो गाइस यहाँ पर Honor 7C मुझे दोनों डिवाइस में से बढ़िया लगा और इनफैक्ट Honor 7C की प्राइसिंग 1000 कम है as compare to Honor 7A से। तो मतलब Honor वाले कर क्या रहे हैं मुझे खुद को नहीं समझ में आ रहा है। यहाँ पर अगर आप दोनों फोन में कंपैरिजन में बताते हो कि भाई Honor 7C क्या चीज़ में Honor 7A से अच्छा है, तो सबसे पहले तो आपको वहाँ पर बड़ा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो प्रोसेसर है वो भी अपग्रेड करके दिया गया है। तो यहाँ पर Honor 7C में 2 से 3 चीज़ आपको अच्छी देखने को मिल जाती है as compare to Honor 7A से। फिर भी आपको Honor 7A में 10,000 की प्राइस पॉइंट देखने को मिलती है और Honor 7C में आपको 9,000 की प्राइस पॉइंट देखने को मिलती है। और इंडिया में दोनों में से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि Honor C भी Huawei launch कर सकता है, तो बहुत ही बढ़िया बात रही। और 9,000 में अगर आ जाता है तो Redmi 5 का किलर फोन रहेगा। 7A मुझे इतना खास नहीं लगा, 7C आप बोल सकते हो वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है। गाइस I hope कि मेरा कंपैरिजन आपको पसंद आया होगा और जितनी भी कंफ्यूजन थी 7A 7C बहुत सारे Honor device launch कर रहा है, तो I hope कि आपका यहाँ पर कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलता हूँ आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए thank you.
And on and on we'll go.